ये रखने की जगह है क्या? पूजा का सामान है मेरा कुछ।
आप सभी को हैप्पी आमला एकादशी और आज आमला एकादशी है। आज हम दिल्ली जा रहे हैं। दिल्ली में हमारा एक मंदिर है, जय दाता देव, पालम एयरपोर्ट के पास, दिल्ली कैंट एरिया जहाँ पर है, वहाँ पर है। तो हम जा रहे हैं और उस मंदिर की बहुत ज़्यादा मान्यता है। और मेरे पापा जब भी लड़ाई में जाते थे, जो भी स्टेट पे लड़ाई होती थी तो आने के बाद एक टोकरा गुलदाना बांटते थे। गाइस, आप भी देखिए उस मंदिर को। मेरे पापा जब भी दिल्ली आते थे, उनकी पोस्टिंग होती थी तो वो हमेशा प्रसाद बांटते थे और एक टोकरा भर के बूंदी का प्रसाद बांटते थे। उनकी मनोकामना जब पूरी होती थी तो वो जब भी लड़ाई में जाते थे, हमें भी डर लगता था। पापा पंजाब में जब लड़ाई हुई, कश्मीर में लड़ाई हुई और कारगिल की तरफ़ लड़ाई हुई तो जब भी जाते थे तो आके प्रसाद बांटते थे।
और इस मंदिर में बहुत सारे छोटे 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 कुंड बने हैं जिसमें मिट्टी होती है और वो मिट्टी अपने घर हम लेके आते हैं लास्ट में।
तो गाइस, मेरे हस्बैंड ने आज ऑफ़िस से छुट्टी ले ली है और बेटे की तो छुट्टियाँ चल ही रही है और हम निकल चुके हैं दिल्ली। और दिल्ली मेरे को बहुत अच्छी लगती है गाइस, देखो कितनी सुंदर है, हरी भरी है। ये देखो कितने सारे फ्लावर हैं। तो अब हम जा रहे हैं मंदिर की ओर और, और उस मंदिर में मिट्टी का जो प्रसाद है वो भी मिलता है। मिट्टी का प्रसाद हम घर लेके आते हैं, अपने घर में रखते हैं। किसी के चेहरे पे कोई दाग धब्बे हैं या कोई भी प्रॉब्लम है तो मिट्टी को पानी में घोल के हम लोग लगाते हैं और थोड़ी सी बच्चों को भी चटा देते हैं मिट्टी, क्योंकि वो प्रसाद में सब लेके आते हैं। और गाइज़ ये साउथ एक्स आ गए हैं, यहाँ पे टाइटन का शोरूम आपने देखा था और ये तनिष्क का। मैं सारी शॉपिंग साउथ एक्स से करती हूँ। अभी मैंने फ़िलहाल एक वॉच ली है तो यहीं से ली है, काफ़ी कॉस्टली है। और ये देखिए साउथ एक्स से मैंने शूज़ और बेटे के लिए और अपने लिए स्लीपर भी ली है, तो मैं उसकी भी वीडियो दिखाऊंगी नेक्स्ट ब्लॉग में। मुझे साउथ एक्स की मार्केट बहुत अच्छी लगती है, थोड़ी सी कॉस्टली है लेकिन आपको ना वैरायटी बहुत सारी मिलेगी और आपको वहाँ की क्वालिटी अच्छी मिलेगी। तो और अब हम धीरे धीरे जा रहे हैं साउथ एक्स से एम्स की तरफ़ जा रहे हैं हम। और मेरे हस्बैंड गाना सुन रहे हैं और बेटे को समझाते हुए जा रहे हैं, मार्केट के बारे में बता रहे हैं। तो अब हम पहुँचने वाले हैं एम्स की तरफ़।
और एम्स में मेरे बड़े भैया काम करते हैं, आप लोगों को पता ही है। मेरे बड़े भैया जो पुलिस में हैं, वो काम करते हैं। मेरे से बड़े हैं मतलब सबसे बड़े एक भैया, फिर सेकंड नंबर के जो भैया हैं, वो हैं। और एम्स में ही हैं तो हम अपने भैया से तो नहीं मिलेंगे, क्योंकि लेट हो जाएँगे। इसलिए मेरे भैया की एम्स में ही जॉब है इस टाइम। तो ये देखो शायद आने वाले हाँ ये आ गए ना इधर ही, आ गए, एम्स के पास आ गए हम लोग। तो भाई को अभी पता नहीं है, हम एम्स के पास से जा रहे हैं, ये देखो, ये लिखा हुआ है ना, नहीं तो गुस्सा करेगा कि मिल के भी नहीं गए। इसलिए पता नहीं भाई इस टाइम होगा कि नहीं, क्योंकि आज उसका रेस्ट ना हो, ये भी हो सकता है, क्योंकि भैया का बीच बीच में रेस्ट होता है। और किस दिन होता है ये हमें नहीं पता लग पाता, क्योंकि मैं तो यहाँ पे रहती हूँ और संडे के दिन भैया की हॉलीडे नहीं रहती है, भैया का बीच में कभी रेस्ट मिलता है उनको और वीआईपी गेट पे है शायद उनकी ड्यूटी। तो बस गाइज़ ये देखो बहुत सुंदर एरिया है यहाँ पे। यहाँ थोड़ा सा ट्रैफिक बहुत ज़्यादा रहता है इस साइड में ना। और आने के टाइम भी मैं वीडियो बनाऊंगी। आने के टाइम हम इंडिया गेट की तरफ से आएंगे। हम जब भी पापा से मिलने जाते हैं या दिल्ली में जाते हैं तो एक तरफ हम ये वाले एम्स के रास्ते से जाते हैं और आने के टाइम हम शाम को इंडिया गेट की तरफ से आते हैं, क्योंकि वहाँ पे बहुत सारे होटल्स बने हैं, ताज होटल, ओबराय और भी अशोका होटल, बहुत सारे होटल हैं। तो वहाँ से आते हैं, हमें अच्छा लगता है। फिर इंडिया गेट पे हम रुक जाते हैं, आइसक्रीम वगैरह खाते हैं, उसके बाद फिर हम आते हैं, तो बहुत अच्छा लगता है। यहाँ पे एम्स के बाद सफदरजंग हॉस्पिटल आ गया, इस फ्लाईओवर के नीचे एम्स पड़ता है और यहाँ पे सफदरजंग हॉस्पिटल आ गया। उसके बाद फिर हम धीरे धीरे आगे जाएंगे तो इस आ, इस रोड पे भी हयात होटल आता है, जिसमें मेरे ऑफिस की पार्टियां हुई थी। तो ये देखो कितने सारे फ्लावर, मेरे हस्बैंड को ना बहुत पसंद है, फूलों से बहुत प्यार है। जब भी गाड़ी चलाएंगे तो हमें बार बार बोलेंगे देखो कितने अच्छे फूल हैं ना, कितने प्यारे हैं ना। उनको बहुत ज़्यादा फूलों से प्यार है, बहुत ही ज़्यादा। और ये देखिए यहाँ पे सारे ऑफिस हैं, कितने सारे ऑफिस हैं यहाँ पे। तो बस अब आने वाला है हयात होटल आगे, और बहुत अच्छा है हयात होटल। हयात होटल में मेरी एक फ्रेंड भी काम करती है, तो वो जब भी मुझे मिलती है, ये देखिए आ गया हयात होटल, तो वो जब भी मिलती है तो मेरे लिए केक लेके आती है। उसको पता है मुझे केक बहुत पसंद है और हयात होटल में बहुत सुंदर और प्यारा सा केक मिलता है, तो वो उसने एक दो बार ला के मुझे दिया है। मुझे बहुत अच्छा लगता है यहाँ का केक। और इसमें मेरे ऑफिस की कई पार्टियाँ हुई थी। तो गाइज़ ये कैंट का एरिया जब आप जाओगे ना, ये देखो।
ये देखो, ये एयरपोर्ट का एरिया है। यहाँ से इस साइड में जाओगे तो एयरपोर्ट की तरफ़ चले जाओगे, इंटरनेशनल इंदिरा गांधी एयरपोर्ट। ये देखो, लेकिन मैं उससे पहले टर्न हो जाऊँगी। बहुत सुंदर है ये देखो, है ना? ये कैंट एरिया बहुत सुंदर है, ये देखो, ये एयरपोर्ट की तरफ़ चला गया और हम इस साइड में कैंट की तरफ़ चले जाएँगे। और आ गए हैं हम मंदिर। फिर मैंने मोबाइल बंद कर दिया था, मंदिर आ गए हैं, बहुत धूप लग रही है और मेरे बेटे ने स्वेटर पहनी हुई है। और यहाँ से हम प्रसाद लेंगे।
ये देखो स्वेटर पहन के आया है और इसकी गर्मी हो रही है, इसको अच्छा लग रहा है। मुझे गर्मी लग रही है और इसको नॉर्मल लग रहा है। और मंदिर आ चुके हैं हम दादा देव मंदिर पे। अब हम अंदर जाते हैं मंदिर के।
और ये प्रसाद ले लिया हमने। ये देखो कितना बड़ा मंदिर है ना गाइस। ये लोग जो भी आता है ना यहाँ पे, जो भी हम लोग चढ़ावा चढ़ाते हैं वो सब जमा कर करके देखो कितना अच्छा मंदिर बना है।
देखो इधर।
ये देखो जिसकी भी मनोकामना पूर्ण हो जाती है वो बोलता है कि मैं दो सीढ़ियाँ बनाऊँगा, मैं पानी का कूलर रखूँगा, मैं ये करूँगा। देखो कितना बड़ा मंदिर है ये देखो।
पता नहीं
और कभी पहले ये छोटा सा मंदिर होता था और इसमें ना सब मनोकामना पूर्ण होती है आपकी। और कितना बड़ा है ये देखो। हमने मंदिर के अंदर ही पार्किंग में गाड़ी लगाई हुई है, मंदिर के अंदर पार्किंग है।
गाइस देखो दादा देव मंदिर कितना बड़ा है ना, और बहुत मान्यता है इस मंदिर की, बहुत ज़्यादा मान्यता है इस मंदिर की। और हम लेट हो चुके हैं, काफ़ी लोग जा चुके हैं यहाँ से, हम लेट हो गए हैं। तो अब अंदर जाएँगे और पूजा करेंगे। अंदर पता नहीं अलाउड है कि नहीं है वीडियो बनाना, अगर होगा तो मैं ज़रूर बनाऊंगी। और मैं अपनी ये ड्रेस दिखा रही हूँ, आंवला एकादशी पे इस कलर की पहनी है। एक मिनट बेटा ऐसे दिखाना।
और गाइस ये वाली कलर की ड्रेस मैंने पहनी है आंवला एकादशी पे, आंवला का कलर ही मैंने पहना है। और यहाँ पे ना जो बोर्ड लगे हैं ना ऊपर, एक तरफ रामायण दिखाई हुई है, पूरी रामायण है, और दूसरी तरफ पूरी कृष्णा की लीला दिखाई हुई है दोनों तरफ। और ये मंदिर है। और कोविड के टाइम से यहाँ पे ना केमिस्ट की शॉप और यहाँ पे डॉक्टर भी बैठते हैं, किसी की तबीयत तबीयत ख़राब है तो यहाँ पे चिकित्सालय टाइप का एक वो शॉप टाइप भी बनाई हुई है। ये देखो भगवान जी का कितना बड़ा मंदिर है, बहुत अच्छा लगता है इस मंदिर में। और इसमें हम सब लोग मिलते हैं। और मैं बहुत लेट हो चुकी हूँ क्योंकि इसके स्कूल गई थी तो मैं लेट हो गई हूँ। यहाँ पे शूज़ वगैरह हमने यहाँ पे जमा करा दी हैं और कोई पैसे नहीं लेते हैं यहाँ पे, जमा करा दी है ऐसे ही कोई पैसे नहीं लेते हैं।
जय हो, जय दादा देव महाराज की जय।
देख लो यहाँ पे ये मंदिर के अंदर एंटर हो गए हैं हम। देखो कितना बड़ा मंदिर है, अभी भी आप देखो, देख रहे हो कितना बड़ा मंदिर है। और साइड में पूजा के पेड़ है यहाँ पे, आंवला का पेड़, केले का पेड़, तुलसी का पेड़, जिसको जो पूजा करनी है वो कर सकते हैं। फूल भी है यहाँ पे, फूल भी भगवान जी को तोड़ के चढ़ा सकते हैं, लेकिन हमने बाहर से ले लिया है। और ये देखो ये पैदल जा रहे हैं ना,
ये देखो ऊपर, ये मंदिर में आ गए हैं। पूरा जगमगाता है ये मंदिर, पूरा ये देखो शीशे से जड़ा हुआ इतना प्यारा, इतना सुंदर मंदिर है। इसके अंदर मोबाइल से शायद वीडियो बना सकते हैं कि नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन मेरे से नहीं रहा गया, मैंने ले लिया। ये है मूर्ति, हमारे दादाजी हैं ये, दादा देव मंदिर। ये मूर्ति ज़मीन से निकली थी यहाँ पे, तो इसकी भी कुछ मान्यता है। तो इस मंदिर में दादा देव की पूजा होती है। ये देखिए, ये यहाँ पे चद्दर चढ़ता है और गुड़ का प्रसाद यहाँ पे चढ़ता है। ये देखो, अब ये मेरा बेटा लेके आया था ना, जो उसके हाथों से चढ़ा रहे हैं और उसके पापा पूजा कर रहे हैं और मैं वीडियो बना रही हूँ। ये देखिए, अब हो गई है। फिर इसके मंदिर का एक ऐसे ही राउंड लगाएँगे, फिर बाहर निकलेंगे। और गाइस, जब आप मंदिर में एंटर करते हो तो घंटी बजा के एंटर करना चाहिए, और जब मंदिर से बाहर आते हो तो बाहर आने के टाइम घंटी नहीं बजाई जाती। तो कुछ लोगों को ये बात नहीं पता, तो मैं बता दूं, जब मंदिर में एंटर करो तो बजाना। जब दर्शन करने के बाद भगवान जी के, उसके बाद जब आते हैं, लौटते हैं वापस, तो मंदिर में घंटी नहीं बजाते हैं। बहुत ही प्यारा मंदिर है। ये मैं राउंड लगा रही हूँ, पूरा मार्बल से बना है। आप देखो कितना सुंदर मंदिर बनाया है। और ये सबके पैसे जोड़ जोड़ के जो दान पत्र में आते हैं ना, उनसे मंदिर बना हुआ है। पहले बिल्कुल छोटा सा था ऐसे ही, अब ये देखो किसी होटल से कम नहीं लग रहा है। ऐसे लग रहा है कि कोई होटल है ये, उसके अंदर भगवान जी की मूर्ति है। ये देखो चारों कितना बड़ा हॉल है। और ये अभी ना बहुत लेट हो गई हूँ तो खाली है, नहीं तो इतनी भीड़ होती है इसमें कि पैर रखने की जगह नहीं है। अब गर्मी का टाइम है तो सब लोग जो है जल्दी आके दर्शन कर गए। ये हम उस गेट से घुसे थे और इस गेट से बाहर आए हैं। ये देखिए, ये देखो, अब यहाँ पे आ, सारे देवता हैं, छोटे छोटे मंदिर बने हैं, सारे देवी देवता के मंदिर यहाँ बने हैं। ये हनुमान जी के मंदिर है, ये देखो यहाँ पे प्रसाद चढ़ेगा। ये सारे देवी देवता हैं, आप देखो, देख रहे हो गाइस। और गाइस ये ताला बंद है, यहाँ से मिट्टी का प्रसाद लेके जाते हैं हम, यहाँ से एंटर होके। अब बंद है, अब तो मैं प्रसाद नहीं ले पाऊंगी मिट्टी वाला, क्योंकि बंद कर दिया है उन्होंने। तो ये शिव भगवान का मंदिर है, भोले बाबा का मंदिर है। ये देखिए, तो मैं दूर से वीडियो बना रही हूँ, जल चढ़ा रहे हैं। और मेरे हस्बैंड क्या करते हैं, शिवलिंग पे जो जल चढ़ता है ना और वो जो नीचे टपकता है ना, तो वो थोड़ा सा प्रसाद के तौर में वो लेते हैं। मैंने उनको देखा है, हर बार मैं देखती हूँ उनको, और बेटे को पिलाते हैं, खुद भी पीते हैं और मुझे भी देते हैं वो। तो मुझे तो ये नहीं पता था, पता नहीं मेरे हस्बैंड तो पता नहीं शुरू से कुछ ऐसे ही करते हैं। और नंदी के कान में कुछ बोल रहे हैं वो, और बेटे को भी बोलेंगे, क्योंकि मेरे बेटे को भी इतनी पूजा पाठ पता नहीं है, उसको भी सिखाना पड़ रहा है सब कुछ कि कैसे करना है क्या है। ये देखिए गाइस, ये देखिए राम सेतु अवशेष।
ये राम सेतु वहाँ साउथ में जो रामेश्वर धाम है, वहाँ से ये पत्थर लाया गया हुआ है और ये हमेशा तैरता रहता है। राम लिखा हुआ है इस पत्थर पे तो रामेश्वर धाम से लेके आए थे। और यहाँ पे धुनी होती है, यज्ञ होता है यहाँ पे और यहाँ से जो धुनी होती है, इसकी ये जो राख है वो हम ले जाते हैं प्रसाद के तौर पे और छोटे बच्चों को चटाते हैं, घर लेके जाते हैं, ये देखिए।
और छोटे बच्चों को चटा देते हैं इसको। ये देखो, टीका लग रहा है ना मेरे हस्बैंड लगा रहे हैं मेरे बेटे को। ये देखो, और मैं भी लगाऊँगी इसको। यहाँ से प्रसाद मिलता है जो हम अपने प्रसाद में मिक्स कर लेंगे।
ले ले बेटा प्रसाद।
ये देखो तो गाइस ये देखो मेरी फैमिली की तरफ़ से आप सभी को आंवला एकादशी की बहुत बहुत शुभकामनाएँ। और आप लोग भी आशीर्वाद देना मेरी फैमिली को। और मेरे से कोई भूल चूक हो गई हो तो माफ़ कर देना। और मेरा मंदिर देखा, जय दादा देव मंदिर। और जो दिल्ली के आसपास रहते हैं तो एक बार अपनी फैमिली के साथ ज़रूर जाएँ, सारी मनोकामना पूर्ण होती है, आपको कोई भी प्रॉब्लम हो तो। और गाइस बस पापा का ब्लॉग नहीं बना पाई और ये हम वापस आ रहे हैं रात में। ये ग्यारह मूर्ति की तरफ़ से आ गई, ये वीआईपी रास्ता है पूरा और हम लोग पहले यहीं रहते थे, यहीं पे मेरा बचपन गुजरा है गाइस। तो इसी एरिया में ये बहुत पोश एरिया, ये सारी कोठियाँ दिख रहे हो, ये सारी मंत्रियों की कोठियाँ हैं, सारे मंत्री इस साइड में रहते हैं और वीआईपी रास्ता है ये। यहाँ पे हर किसी को अलाउड नहीं होता है, यहाँ पे चेकिंग बहुत होती है इस रास्ते पे बहुत ज़्यादा। ये देखो, ये तीन मूर्ति है गोल चक्कर में, बहुत सुंदर एरिया है और मैं यहीं रहती थी। यहाँ पे मेरे पापा ज़्यादातर दिल्ली में रहते थे तो हम लोग यहीं रहते थे। ये हमारा फेवरेट एरिया है। ये देखिए तीन मूर्ति और सारे मंत्री यहीं पे रहते हैं। ये देखिए, ये दिल्ली का पोश एरिया है और ये अब आ गए हैं हम इंडिया गेट की तरफ। ये देखो इंडिया गेट की तरफ। और आज हम आइसक्रीम नहीं खाएंगे क्योंकि आज मेरा फास्ट है। तो मैं अपने हस्बैंड से बोली हूँ आप और बेटा खा लो, लेकिन मेरे हस्बैंड कह रहे नहीं तुम्हारा फास्ट है, तुम नहीं खाओगे तो हम भी नहीं खाएंगे, फिर तुम्हारा मन करेगा। तो इसीलिए मैं बार बार बोली थी लेकिन नहीं खाया। और ये बहुत सुंदर एरिया है, ये देखो सामने दिख रहा है आपको कुछ, बहुत सुंदर एरिया है। ये देखो पूरा वीआईपी रास्ता है गाइस ये। तो दिल्ली में रहना मुझे बहुत पसंद है, मेरी पूरी फैमिली टोटल दिल्ली में है, दिल्ली में रहती है। तो ये देखिए कभी दिल्ली आओ तो आप लोग भी घूमना। Bye bye guys.